नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपने ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक मेल हथेली है और आकार आप देख रहे हैं, हथेली आकार चौकोर किस्म का दिखाई दे रहा है और ऐसा व्यक्ति निश्चित रूप से बहुत ज़्यादा मेहनती होता है, कर्म पे विश्वास रखने वाला व्यक्ति होता है और जानता है कि जब हम कर्म करेंगे तभी हमें जो है कोई भी संसार की वस्तु प्राप्त होगी। केवल सोचने से या कल्पनाएँ करने से कुछ नहीं होने वाला, कर्म से ही सब कुछ मिलता है। और योद्धा किस्म की हथेली है, विषम से विषम परिस्थिति में भी धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व है, अपने कर्म के ऊपर विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व है। बहुत सुंदर जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरी बात, आपकी जो तर्जनी है और आपकी जो रिंग फिंगर है, ये दोनों बराबर अवस्था में है और जो मिडिल फिंगर है उससे दोनों छोटे हैं। ऐसा जातक अपने जीवन काल में धन तथा यश का भूखा होता है। इन लोगों को पैसा और सम्मान बहुत जरूरी होता है और मात्र जीवन का लक्ष्य भी यही होता है। साथ में देखें तो यहाँ पे जो तर्जनी उंगली है, इंडेक्स की फिंगर, ये कहीं ना कहीं जो है पूरी रूप से कर्व ले रही है, झुक रही है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। जब इंडेक्स फिंगर मिडिल फिंगर की तरफ झुकती है तो व्यक्ति के अंदर धार्मिक भावनाओं में वृद्धि करती है। ईश्वर में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व आपका है। परोपकार की भावनाएँ भी आपके अंदर हैं। कहीं ना कहीं जो है दयालुता भी आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये बहुत अच्छी चीज है। अगाध प्रेम है ईश्वर के प्रति, अपने इष्ट के प्रति, अपने कुल देव के प्रति, और ये अच्छी भी है। ऐसी श्रद्धा रहनी चाहिए। मिडिल फिंगर भी लंबवत खड़ी है। ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती होता है। मेहनत में कहीं कोई कायरता नहीं व्यक्ति के आगे आती है। लेकिन इन दोनों के लास्ट पर्व पे, तीसरा जो पोरवा है उसमें आर पार दिखाई दे रहा है, छिद्र है। ये जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में या तो संघर्ष की अवस्था रखता है, या खर्चीला स्वभाव रखता है, या धन के महत्व को व्यक्ति समझ नहीं पाता है। इनके जीवन में भी ये पैंतीसवें वर्ष तक रहेगा। छत्तीसवें वर्ष से जीवन में निश्चित तौर पे जो है धन का आगमन अच्छे रूप में होगा।
लेकिन कहीं ना कहीं पैंतीसवें वर्ष तक खर्चीला स्वभाव रह सकता है या खर्चा ज़्यादा आ सकता है। कहीं ना कहीं पैसे नहीं बचेंगे, धन के रूप में संघर्ष ही बना रहेगा। लेकिन जो सेविंग आप कर पाएँगे वो छत्तीसवें वर्ष के बाद से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तीसरी उंगली देखें, ये सूर्य की उंगली है, ये भी झुक रही है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। और जब ये मिडिल फिंगर की तरफ झुकती है ना, तो व्यक्ति के अंदर यश पाने की इच्छा, अपने अपने कामों को फैलाव पाने की इच्छा और कहीं ना कहीं जो है नेम और फेम पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा रूप में रहती है, प्रबल रूप में रहती है। और यही चीज़ वर्तमान में आपके सामने दिखाई दे रही है। लेकिन देखिए इनके बीच में भी हल्का गैप है। ये शनि के नेगेटिव प्रभाव पड़ने पे व्यक्ति को जो है ज़्यादा तकलीफों का सामना करना पड़ता है। जब शनि बकरी हो या साढ़े साती में हो या ढैया में हो तो व्यक्ति को ज़्यादा परिणाम इसको देखने को मिलते हैं एक सामान्य व्यक्ति से। ये आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरी बात देखें, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी रिंग फिंगर की तरफ। धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा बनी रहेगी जीवन काल में, ये दिखा रही है। और ये इसके लगभग पहले पौर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। तो कहीं ना कहीं मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी कमी रहेगी। अपने को पूरी तरह से व्यक्त नहीं कर पाएंगे और मनी मैनेजमेंट में कमी को दिखा रहा है। लेकिन कुछ समय के लिए, उसके बाद यहाँ पे मनी ट्रायंगल बन रहा है, तो ये समस्या कुछ ही समय बाद जो है ख़त्म होने वाली है। और जो इसका फलत्व दिखाई दे रहा है जीवन के बयालीसवें वर्ष से, इकतालीसवें वर्ष से इसका प्रभाव पड़ेगा। मनी मैनेजमेंट की समस्या खत्म होगी और जीवन में धन के मामले में अच्छी खासी तरक्की यहाँ पे दिखाई दे रही है। साथ में देखें, आपकी जो ये उंगली है और ये उंगली है, यहाँ पे जो है चिपकी हुई है। काम करने वालों की संख्या भी आपके अंडर में अच्छी खासी रहेगी, ये भी दिखाई दे रही है। अंगूठा देखें तो अंगूठा कहीं ना कहीं जो है अपनी हितों की रक्षा करना सर्वोपरि यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इच्छा शक्ति भी अच्छी है, तर्क शक्ति भी यहाँ पे अच्छी दिखाई दे रही है और एक बेहतरीन चीज़ दिखाई दे रही है। अगर आप देखेंगे इसमें तीन कट सुंदर रूप में उभरते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कहीं ना कहीं एक दो सालों के अंदर अपने पूर्ण रूप में आ जाएंगे। ये जीवन काल के बयालीसवें वर्ष के बाद से या बयालीसवें वर्ष से जीवन में अचानक तरक्की को दिखाते हैं। कहीं ना कहीं अचानक तरक्की मिलेगी, धन, प्रतिष्ठा, मान सम्मान सभी चीज़ों में बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी बयालीसवें वर्ष के बाद से।
निर्धनता आपके समीप नहीं आएगी, गरीबता आपके समीप नहीं आएगी, लेकिन जब बुलंदियों को छू रहे होंगे तो कहीं ना कहीं ईगो प्रॉब्लम आपके अंदर आएगी। अपने विवेकी से आपको जो है व्यवहार से इससे थोड़ा संभल कर रहना चाहिए। धार्मिकता भी आएगी, कहीं ना कहीं धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। दान और पुण्य से संबंधित चीजों में अच्छा दिखाता है ये अंगूठा। धन के लिए आपका अंगूठा बहुत अच्छा है। व्यवसाय इत्यादि चीजों में फैलाव को दिखा रहा है, विस्तार को दिखा रहा है। व्यवसाय में विशेष सफलता बयालीस के बाद ये दिखा रहा है कि व्यवसाय में जो है बयालीस के बाद विशेष सफलता की प्राप्ति होगी। धन प्रतिष्ठा मान सम्मान में बहुत अधिक बढ़ोतरी होगी, लेकिन साथ साथ में अभिमान का पुट भी आएगा। ये आपको कैसा हैंडल करना है ये आपके ऊपर निर्भर करेगा। वर्तमान में चीज देखें, दो चीज अलग अलग बता रही है। एक तो आप देखेंगे आपकी जो हृदय की लकीर है सीधी सीधी जो है इस तरह से जा रही है, और कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे इंडेक्स फिंगर है जो इसके नीचे जो है बृहस्पति का माउंट है, इसके बीच में देख रही है। कहीं ना कहीं शनि की फिंगर है, ये मिडिल फिंगर, इसके नीचे शनि का पर्वत है। इन दोनों के बीच में ये रेखा आ रही है और इस पे गुरु का भी बल आ रहा है, प्रभाव पड़ रहा है। इस पे शनि का भी बल आ रहा है, प्रभाव पड़ रहा है। निश्चित रूप से ये व्यक्ति की महत्वाकांक्षा को बढ़ाती है। ऐसे व्यक्ति की जो सोच होती है हमेशा आगे बढ़ने की रहती है। गुरु का प्रभाव आ रहा है, जिसके कारण आपकी जो इच्छा है, जिस भी क्षेत्र में काम करेंगे टॉप लेवल तक पहुंचेंगे। ऐसी हो रही है कि टॉप लेवल पर पहुंचना है। शनि का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े, किसी भी प्रकार दिमाग को दौड़ाना पड़े, कोई हथकंडा इस्तेमाल करना पड़े, एन केन प्रकारेण जो भी हो जाए वो करेंगे। महत्वाकांक्षा, आगे बढ़ने की सोच और शनि के प्रभाव के चलते ये चीजें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। तो कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है इसी ओर चला जाता है। लेकिन एक चीज और दिखाई दे रही है, यहाँ पे जो है पूरी हथेली में इस क्षेत्र में जालनुमा बन गया है और एक दूसरे को रेखाएं काट रही है। ये व्यक्ति के वर्तमान समय को बताती है। ऐसी रेखाओं का आना सबसे पहले हमारे मन मस्तिष्क पे प्रभाव डालती है। ये तनाव की स्थिति, कहीं ना कहीं दुविधा की स्थिति और डिसीजन लेने की क्षमता में कंफ्यूजन की स्थिति को पैदा करती है। और जो आपके डेवलपमेंट हैं, आपकी प्रोग्रेस है, उनको कहीं ना कहीं बाधित करने का कार्य करती है।
आर्थिक रूप से व्यक्ति कितना भी संपन्न हो, फिर भी ये आर्थिक परेशानी खड़ी करती है। व्यक्ति के अंदर कितनी भी अच्छी योग्यता हो, क्वालिटी हो, व्यक्ति फिर भी रास्ता नहीं ढूंढ पाता है। कहीं ना कहीं सहजता, सरलता जीवन में कम हो जाती है और ये चीज़ों को रोकने का कार्य करता है, सफलता के स्तर को कम करने का कार्य करता है। इसके लिए मैंने आपको बेहतरीन उपाय दिया है, उसको विधिवत ढंग से करिएगा, जीवन में ये चीज़ निकल जाएगी और जीवन में विस्तार मिलेगा। वैसे भी छत्तीसवें वर्ष से ही आर्थिक तौर पे सबलता आती हुई दिखाई दे रही है, तब तक इसका प्रभाव नष्ट हो जाएगा। अब जब करियर और धन की रेखा इस तरह से जाती है और बिल्कुल मृत अवस्था में हो, पता ही नहीं चल रहा हो, तो आर्थिक रूप से जब तक ये पुष्ट न हो या तो खत्म न हो, यदि ये हो तो पुष्ट हो और नहीं हो तो खत्म हो जाए करियर और धन की रेखा, तब व्यक्ति संपन्नता की ओर जाता है, स्थिरता की ओर जाता है। लेकिन ये इस प्रकार से हो तो कितना भी पैसे हथेली में आ जाए, पैसा नहीं टिकता है, सेविंग नहीं हो पाती है, बरकत नहीं आती है। दूसरी बात, हमेशा धन के मामले में, करियर के मामले में अनबैलेंसता रहती है, उतार चढ़ाव और अस्थिरता बनी रहती है। जब तक ये जो है पुष्ट और सुंदर ना आए तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर आपको चीज़ों में स्टेबिलिटी चाहिए, चाहे धन में हो, चाहे करियर में हो, चाहे जीवन में हो, तो करियर और धन की रेखा को या तो पूर्ण तो खत्म करना है या तो इसको पुष्ट करना है। और पुष्ट करना आपकी हथेली में बात है। आप किस प्रकार से जो है चीज़ों को करते हैं, किस प्रकार से अपने जीवन को बदलने की क्षमता रखते हैं, और इस बदलने की क्षमता के कारण ही ये हथेली की रेखाएं बदलेंगी। और ज़्यादातर हमारी हथेली में जो रेखाएं उत्पन्न होती हैं, हमारी मस्तिष्क सोच के बल पे होती है, हमारे कार्य करने की क्षमता के बल पे होती है, हमारे अपने अंदर शक्ति होती है कि हम हथेली की रेखाओं को बदलें और अपना भाग्य हमारा अपनी मुट्ठी में होता है। जैसे हम कर्म करते हैं उस अनुसार हमें फल मिलता है, ये निश्चित है। हथेली की रेखाएं बताती हैं आपको क्या करना है और किस प्रकार से करना है, तो ये यहाँ पे दिखाई दे रही है। मस्तिष्क की रेखा यहाँ से इस तरह से जा रही है, ये धनुषाकार रेखा है, ठीक तो है, लेकिन कुछ मामलों में केवल व्यक्ति सोचने वाले होते हैं, कल्पनाएं करने वाले होते हैं। क्रिएटिविटी तो होती है, व्यक्ति को यात्राओं का लाभ भी मिलता है, लेकिन ज़्यादातर ऐसा व्यक्ति जो है अपने मस्तिष्क से बहुत बड़े फैसले कम लेता है, दूसरों की सलाह लेके जो है फैसले लेता है। इस चीज़ की ओर ये दिखाती है। और दूसरी, जब ये या ये पर्वत थोड़ा कमज़ोर हो तो ये चिंतातुर स्वभाव को जन्म देती है। अभी तो नहीं दे रही है, अभी तो क्रिएटिविटी दे रही है, अच्छी खासी जो है यात्राओं का लाभ दे रहा है, अगर हो सके तो यात्राएँ भी होंगी, लेकिन इसको बहुत सारी रेखाएँ काट रही हैं, छोटी छोटी अनगिनत रेखाएँ। तो ऐसे में जो है धन के मामले में थोड़ा सजग रहना चाहिए। धन हथेली में बचता नहीं है, व्यक्ति सेविंग नहीं कर पाता है, टिकता नहीं है, और कहीं ना कहीं इतना तक हो जाता है कि कर्जे तक की नौबत आ जाती है। तो इसको थोड़ा सा संभल के रहना चाहिए। जीवन की रेखा बहुत अच्छी है, गोल धनुषाकार है, जीवन में निरंतर उन्नति की निशानी है ये। लेकिन और परिवार के प्रति केयरिंग वाला व्यक्तित्व है, समर्पण की भावना। लेकिन इस रेखा को भी यहाँ तक पूरी रेखाएँ काट रही हैं, और जब तक ये काटती हैं, मिटती नहीं ये रेखाएँ, तो कहीं ना कहीं ये उलझन में व्यक्ति को रखती है। जैसे मौसमी बीमारी है वो जल्दी पकड़ लेगी, जैसे थोड़ा सा भी जो है मन मस्तिष्क में हलचल हुआ तो तनाव की स्थिति आ जाती है, संघर्ष की स्थिति आ जाती है। इस चीज़ को ये बताती है। बहुत बड़ी कोई नुकसानदायक नहीं है। अब एक चीज़ देखिएगा आप, कहीं ना कहीं जो है जब ये बयालीसवें वर्ष में उदयमान अवस्था में आ रहा है, ये छत्तीसवें वर्ष से जरा ठीक दिखाई दे रहा है, तब ये यहाँ पे कहीं ना कहीं एक त्रिभुज बन रहा है और ये बहुत अच्छा है। ये त्रिभुज अगर आपकी इधर से जो है नेगेटिव ऊर्जा हट गई और छत्तीसवें वर्ष से कहीं ना कहीं ये अपनी अच्छी अवस्था में आए, ना आए तो अड़तीसवें वर्ष में ये फल जरूर देगा। राहु आपका अच्छी स्थिति में आ जाएगा तो जहाँ जो है बयालीसवें वर्ष से अच्छा खासा पैसा आएगा वहीं खर्चा कम हो जाएगा, तो व्यक्ति अच्छी खासी सेविंग कर पाएगा और अपने कार्यों को विस्तार रूप दे देगा। ये इसका द्योतक है, ये और कुछ नहीं है। मनी मैनेजमेंट में व्यक्ति जो है एक्सपर्ट हो जाता है, कहीं ना कहीं पैसे जो है व्यक्ति बचाने बैठ जाता है, इस और दिखाई दे रहा है। अभी मणिबंध की स्थिति देखें तो कुछ समय तक कोई ना कोई चिंता हल्के रूप में बनी रहेगी और संघर्ष बना रहेगा, इस और ध्यान दिला रहा है। अंगूठे का नीचे का भाग देखें, इसको शुक्र का पर्वत कहते हैं। ये व्यक्ति के जीवन में आकर्षण, सौंदर्य, वासना और प्रेम के महत्व को दिखाता है। इस प्रकार से पूर्ण रूप से विकसित उठा हुआ जीवन में सौंदर्य की ओर जो है व्यक्ति को ले जाता है। ऐसा व्यक्ति जो है हर कार्य औरों के बजाय बेहद नाजुकता से करता है, बहुत खूबसूरती के साथ करता है। और ऐसे व्यक्ति दयालु, उदार दिल वाले और खुले दिल से खर्च करने वाले होते हैं।
लेकिन ये जैसे जैसे स्पष्ट अवस्था में आता जाएगा, निश्चित रूप से देखिएगा आपके पास ग्लैमर होगा, चमक बनाए रखेगा, नाम और यश होगा, चकाचौंध रहेंगे, ये निश्चित है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर विशेष ध्यान देना, अपने सज संवर कर रहना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ ज़्यादा अट्रैक्शन रहना, ये चीज़ भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। आपका शुक्र बेहतरीन है, बहुत सुंदर है, लेकिन यहाँ पे देखें आप कुछ रेखाओं का जाल भी है। वर्तमान समय में जिस टाइम आपने ये फोटो खींची है, कहीं ना कहीं उस दौरान मन मस्तिष्क में कोई ना कोई चिंता या किसी न किसी के बारे में बहुत डीपली सोच रहे हैं, चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी आपके अनुसार देखें तो कहीं ना कहीं अभाव की स्थिति भी है, पूर्णता नहीं है, ये भी दिखाई दे रहा है, लेकिन आगे के लिए अच्छा है। निम्न मंगल देखें, ये थोड़ा कंफ्यूजन की स्थिति, डिसीजन लेने की क्षमता में असर डालता हुआ यहाँ पे दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। देखिएगा आपके जीवन में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं जो व्यापार की स्थिति है ना, वो व्यापार की स्थिति बयालीसवें वर्ष से बहुत अच्छी होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन कुछ ना कुछ डिपेंड करेगा इस पे भी। ये रेखा जब अच्छी बलवती हो जाएगी तब करियर और धन के मामले में स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाएगी, ये निश्चित है। और व्यापार के ही योग है नौकरी से ज़्यादा, और व्यापार ही आप करेंगे और जीवन में व्यापार में ही सफलता की प्राप्ति होगी, लेकिन कुछ समय आपको धैर्य रखना है। बृहस्पति का माउंट आपका बहुत गजब का है, सुंदर रूप से उभरा हुआ दिखाई दे रही है ये जगह। ये श्रेष्ठ जातक होते हैं। स्वयं ऐसा व्यक्ति उन्नति करता है और जो ऐसे व्यक्ति से जुड़ता है या ऐसे व्यक्ति के संसर्ग में आता है, उसे भी ये लोग उन्नति करने में सहायता प्रदान करते हैं, सहयोगी बन के रहते हैं, लेकिन स्वाभिमानी ही रहेंगे। अपने क्षेत्र में अच्छा खासा नॉलेज अर्जन करने वाला व्यक्तित्व है आपका, न्यायप्रिय व्यक्तित्व है, और सबसे बड़ी बात आपके अंदर खूबी है कि अपनी बातों का निर्वहन करना। परोपकार की भावना तो है, धार्मिक भावना तो है। देखिएगा आचार्य बृहस्पति अगर इस प्रकार से अच्छे खासे उभार लिए हुए हो, पुष्ट लिए हुए है, तो ऐसा व्यक्ति नॉलेजेबल होता है, आत्मज्ञानी होता है, अपार मान सम्मान ऐसे लोगों को मिलता है। आने वाले समय में बहुत सारा सम्मान मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। सड़क के किनारे से लेकर महलों की ऊंचाइयों तक हर जगह आपको सम्मान मिलेगा। और देखिएगा बृहस्पति इस तरह से पुष्ट और सुंदर होता है ना, तो समस्याएँ हर व्यक्ति के जीवन में आती है, लेकिन ऐसा जातक ज्यादातर मामलों में समस्याओं से बच जाता है। ये भी यहाँ पे दिखाई दे रही है।
शनि थोड़ा सा जो है यहाँ पे बेवजह की चिंताएँ कराता हुआ दिखाई दे रहा है। कई बार कामों में विलंब या अड़चन देता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन आने वाले समय में ये जो है आपको बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है, ये भी दिखाई दे रहा है। सूर्य की ओर देखें, सूर्य भी यहाँ पे ठीक ठाक है, आगे बढ़ता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन थोड़ा बुध को आपको जो है ठीक करना है। यहाँ पे हल्का बैठा है तो बिजनेस के हिसाब से देखें तो कहीं ना कहीं मध्यम स्थिति की ओर ये ले जा रहा है आपको। यहाँ पे उच्च मंगल देखें तो पराक्रम अच्छा रहेगा, संकट के समय मन नहीं घबराएगा और कैसी भी विषम से विषम परिस्थिति हो उसको हैंडल करने की क्षमता आपके अंदर रहेगी। चंद्रमा भी आपका बेहतरीन है, सुंदर स्थिति में दिखाई दे रहा है, मन मजबूती की ओर जाता हुआ दिखाई दे रहा है, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, क्रिएटिविटी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं जो है मन मजबूत रहेगा। शरीर का हार्मोनल सिस्टम आने वाले समय में बहुत अच्छे रूप में रहेगा और जब मन मजबूत रहता है, शरीर का हार्मोनल सिस्टम ठीक रहता है, तो व्यक्ति जो है हर जगह जो है सफलता की प्राप्ति करता है। कहीं ना कहीं सकारात्मक सोच बनी रहेगी और देखा जाए तो जीवन के लिए जो है अच्छी योजनाएँ बनाएँगे, उस पर काम करेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे उस चीज़ को। देखा जाए पूरी हथेली का विश्लेषण तो कर लिया है, देखिएगा इस रेखा का ध्यान जरूर दीजिएगा। अगर करियर में आपको स्टेबिलिटी लानी है, करियर में आपको जो है ऊपर बढ़ना है और धन के क्षेत्र में आपको जो है प्रसिद्धि पानी है, अच्छा रखना है जीवन में धन की स्थिति को, तो धन और करियर की रेखा को जो है स्पष्ट करना बहुत जरूरी है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।